बारती ट्राइबल पाटी के प्रदेश सद्यक्षी देवेंद्र कटारा का आज परतापगड पहुचनी पर पाटी कारिकरताओं की ओर से अभिवादन किया गया इस दोरान परतापगड जीले की कारिकरनी की गोशना की गई कटारा ने आगामी विदान सवाचन्वामे संभाई की सभी पाटी पर पाटी के उमिदवारों की उतारने की गोशना की वहीं बारती ट्राइबल पाटी अब अपने संगतरन को विस्तार देने के काम में जुती है इसी के थाथ पाटी के परदेश अद्यक्ष और राष्टी पदादिकरी एव दिवसे दोरेपर प्रतापगड पहुचे यहाँ पर एक होटल में आजित कारीकरम में कारीकरताओं को समधित करतो हुए उन्होंने परतापगड जिले में संगर्टन को मजबूत बनाने की अपिल गी इस दोरान परदेश सद्यक्ष ने दर्यावात की गणेश्ट मिना को जिल अद्यक्ष वाबुलाल डामोर ने को नगर अद्यक्ष और पंकर्डामोर को बार्दी ट्राइबल सेना का जिल अद्यक्ष मनोनित किया गया है इक की सद्याश कार करने की भी गोश्णा की गई है पिजाब का अधिवासि मुसलमान बन गिया और कई प्रदेशों का आदिवासी जहां क्रिश्चन बहुले था वहां का आदिवासी क्रिश्चन बन गया और यहां नुमरपुर और बासवड़ा प्रताबगड का आदिवासी ज्यादातर आदिवासी अपने आप में हिंदू लिखने लगा तो धर्मांत्रित आदिवासी यानि कि सबी धर्मों में जो बढ़ चुका है अगर वो सारा आदिवासी बाहर हो जाता है तो राजस्थान का पूरे देश में एक हजार के लगबग आदिवासी शेश रहते हैं देखे असब दिन ओवेसी से हमारा कोई गटबंदन नहीं है हमने गुजरात में पहले जहां उन्होंने एस्टी एस्टी माइनूर्टी की बात आये थी इस बात की किया लेकिन वहाँ पर हम लोगों को काफी नुकसान हुआ और आमने इस गटबंदन को तोड़ दिया है हम आने वाले समय में इसका भी हिसाब किताब मैदान में आकर के चुका देगी हमारा एक ही होगा अब की बार इस संबाख से हमारी जित्ते भी विधायक जीतेंगे हम मुद्दों पे करेंगे काम करिए सरकार में कहीं भी हिस्सेदार नहीं बनेंगे काम करेंगे हमारा काम से मत पात मेरी जर्वेशन